वह यह हम शिलाजीत को कब लें यह सवाल मुझसे अक्सर कमेंट में पूछा जाता तो आज इस सवाल का मैं अंसर देने वाला हूं साथ के साथ ही आपको कुछ ऐसी चीज़ें बताऊंगा जो शायद आपको पता ना हो कि शिलाजीत को कब लेना है और आपकी शिलाजीत क्या में प्योर है यह भी जानेंगे कौन से बैस ब्रैंड जो कि आप ले सकते हैं इसका जवाब भी मैं दूंगा सबसे पहले चीज शिलाजीत एक ऐसा सबस्टेंस है जो कि आपको हिमालेयन रॉक्स में पाए जाता है यह और इसे पहाड़ों का पसीना भी कहा जाता है हम शौर कि बहुत सारे लोग को अभी भी नहीं पता होगा लेकिन यह एक ऐसा सप्लीमेंट है मिनरल बेस सप्लीमेंट है जो कि आपके टिप यानि की टिप ओफ यॉर हेड टो तक हर एक बिमारी को सही करता है फिर चाहें वह आपके स्किन एजिंग हो चाहें वह आपके हार्ट हो या और को रिलेटेड है यहां तक कि यह आपको एक ऐसी शक्ति प्रदान करता है जो कि आपको दस साल पहले महसूस होती थी जितने उमर के आप आज हैं यानि कि अगर मैं आज 25-26 साल का हूँ तो मैं जब 18 साल का हुआ करता था तब जैसी सपूर्ती मेरे अंदर होती थी बैसी सपूर्ती मुझे इस सप्लिमेंट को लेने के बाद महसूस होती है और आप मेरी ना माने आप रिसर्च कर सकते हैं किसी भी डॉक्टर के पास जाके पूस सकते हैं वो हमेशा आपको यही बूलेगा कि हाँ वाकई में शिलाजीत में यह सारे बेनिफिट्स होते हैं क् पर भी आपको यह चीज देखने को नहीं मिलेगी इसके साथ ही आपको इसमें दो इंपॉर्टेंट एसिट्स तेखने को मिलते हैं जिसका नाम है फ्यूल्विक एसिड एंड हुमिक एसिड होता है जो कि प्लांट के डिकंपोजिशन के दौरान एंड हुमिक एसिड भी प् प्रेस जो होता है यह आपको कैंसर तक दे सकता है अगर यह ट्रीट ना हो अगर आपकी बॉड़ी एंटि ऑक्सिड ना बनाए तो यह फ्यूल्विक एसिड इसी ऑक्सिडेटिव स्ट्रेस को खतम करने में आपकी बॉड़ी की मदद करता है अब कई सारे लोग जो स्पेश तो मैं कॉंटिटी बतायता हूं आपको और कब लेना वह बतायता हूं को एडिली मैं कब लेता हूं सप्लेमेंट को मैं जंरली सुबह नेता हूं घृत क्यों उसके दो रीजन है पहला खाली पेट इस तो मेरी बहुत अच्छी हो जाती है शिलाजित की और मैं ऐसे कैसे ले मैं जिम में परफॉर्म करता हूँ एक साइस को तो वहाँ पे मेरी हार्ट रेट तेज हो जाती है या फिर मेरा ब्लड फ्लो जब तेज हो जाता है तो इसके भी जितने ट्रेस वाइटमेंस एंड मिनरल्स हैं वो बड़ी असानी से मेरे खून में मिल जाते हैं आइडिली क्या जल्दी आपकी बॉड़ी पर असर दिखाता है इसी वज़े से मैं से सुबह सुबह लेता हूँ अब कई लोग ऐसे होंगे जो जिम नहीं जाते होंगे तो आप इसे शाम को ले सकते हैं दूद के साथ गुनगोना दूद लेना है और उसमें चीनी बिलकुल मत मिलाएगा च चुरुआत करने हैं बिलकुल इतनी सी होती है चितनी मैं अब दिखा रहे हैं अब एक चीज यहां पर और बता दू अगर आपकी शिलाजीत नीचे बैठ रही है और ठीक से घुल लाई रही और आपको उसमें पार्टिकल्स नजर आ रहे हैं एक दो चलता है लेकिन बहुत जादा पार्टिकल्स नजर आ रहे हैं तब आपकी शिलाजीत जो हो सकता है वो एक प्योर हो दूसरा आपको जब भी कोई भी आप जब ब्रैंड को चूज करें देखें मार्केट में आजकल बहुत ज़्यादा ब्रैंड्स आ चुके हैं तो कोई भी जब आप ब्रैंड को आपको एक चीज देखना है कि उसमें एक तो लैब रिपोर्ट आपको मिल रही हो हाला कि सारे के सारे ब्रैंड ब्रैंड आज कर रहे हैं लेकिन आपको एक चीज़ देखनी है कि 60 परसेंट या 65 परसेंट से जादा इस प्यून्विक अश्वाइड फेल है वह शिलाजीत मे मैंने personal try कर रखे हैं और इनकी individual video भी बना रखी है इन में 60% से उपर आपको जो profile है वो देखने को मिल जाती है तो आप इन brands के लिए जा सकते हैं अच्छा बात करें टेस्ट की तो आप टेस्ट से भी पता लगा सकते हैं कि आपकी जो शिलाजीत है वो प्योर है या इंप्योर है जब आप टेस्ट करते हैं ना कि उल्सीजरी प्योर शिलाजीत को तो तोसमें रिकासा विस्की ट हैड़त कभर आथा या कड़ टाइब का फिलेवर आता है अि कई-कई-कई लोगों कू ना जब आप उसे सुनखेंեनगे तो जैसे प्योरीन की स्मेल होती है वैसे ही आप आपको मिठास आ रही है तो जब आप उसे टेस्ट करेंगे तो आपको पता चल दाएगा कि विस्की वाला फ्लेवर है या इसमें से हलकी सी मिठास आ रही है तो उससे भी आप जान सकते हैं कि आपकी शिलाजीट प्यूर है या इन्प्यूर है और भी मैंने बहुत सरे चैनल पर एंसाथ के साथ ही मैंने फैर टेस्ट भी कर रखा तो आप उनको भी चेक आउट कर सकते हैं हर एक वीडियो में मैंने लगबग लगबग सारे टेस्ट मैंने परफॉर्म करें हैं अगर आप पहली बार शिलाजीट को इस्तेमाल करने वाले हैं तो बहुत ज्यादा इस्तेमाल नहीं करनी है आई नो यह बहुत ज्यादा होता है आई नो कि आपको लगेगा कि यार इतना ज्यादा पावर्फुल स्टफ है तो मैं ले लूँ से काफी बार दिन में लेकिन ऐसा करना नहीं है हमेशा रखना है अगर आप किसी भी मेडिकेशन को बहुत ज्याद आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा मैं आप चेक आउट कर सकते हैं और उसमें खुद से देखेगा आप इसमें फ्यूल विक एसिट कितनी है अगर आपको फ्यूल विक एसिट दिख रहा है कि यार 60% से उपर है तो अराम से आप उसके लिए जा सकते हैं बहुत सार रिजर्ट में साथ शेयर कर सकते हैं उमीद करता हूँ इस वीडियो से आपके सारे कन्फूजन दूर हुए होंगे अगर आप चैनल पे पहली बार हैं सब्सक्राइब दूर कीजिएगा और मैं मिलता आपको अगी वीडियो में बाई